Everyone, good morning and welcome back to my channel. तो जी वीडियो जो है सैटरडे की मॉर्निंग से शुरू हो गया है। तो अभी जो है ना सुबह उठ के हमने चाय वगैरह तो पी ली है, बस अभी जो है नाश्ता बना रही हूँ मैं। तो आज जो है मैं बनाऊँगी आलू के पराठे। तो सच्ची बताऊँ तो सैटरडे बहुत ज़्यादा ही मैं टायर्ड फील कर रही थी, बहुत ज़्यादा मुझे थकान लग रही थी। ऐसा लग रहा था ना कि बस आज लेटी रहूँ, कुछ ना करूँ, लेकिन नहीं हो पाता है क्योंकि एक तो घर में काम चल रहा है, फिर ये होता है ना कि टेंशन होती है कि जल्दी जल्दी से मुझे अपने सारे काम करने हैं। अच्छा, यहाँ पर जो है ना वंशिका के पापा ने बोला था कि मैं बाहर से जो है नाश्ता ले आता हूँ, कुछ मतलब समोसे वगैरह। तो मैंने सोचा कि जब तक आप बाहर से लेकर आओगे उतनी देर में तो मैं घर में ही आलू के पराठे बना दूँगी जल्दी से, क्योंकि बाहर का कितने दिन हम लोग खा लेंगे। बाहर का खाते खाते ना मन अब ऊब सा गया है, मन ही नहीं करता है बाहर का खाना खाने का। मतलब ये होता है कि अपने घर में तो आपको एक टाइम भी खाना मिल रहा है ना तो वो बहुत होता है, लेकिन बाहर का आप तीन टाइम भी खा लोगे ना तो मतलब अजीब सा रहता है, अच्छा ही नहीं लगता है। तो फिर जो है मैं जल्दी से हिम्मत करके उठी और मैंने जल्दी जल्दी से आलू रख दिए थे बॉईल करने के लिए। और बस यहाँ पर जो है आलू अच्छे से बॉईल हो चुके हैं, मैंने उन्हें मैश कर लिया है। और इस टाइम पे जो मेरा दोस्त बना हुआ है ना वो है ये हरा वाला नमक। तो मैंने बहुत अच्छा किया जो इसको पहले ही पीस के रख लिया था। अभी जैसे ही मुझे पराठे बनाने होते हैं ना, मुझे कुछ भी ऐड नहीं करना होता है, सिर्फ जैसे आलू वगैरह मैश कर दिए और ये नमक डाल दिया। पराठों का टेस्ट तो बहुत बढ़िया होता है और साथ ही साथ मेरी मेहनत भी है ना जो वो बच जाती है। तो बस इधर जो है मैंने मिक्सचर जो है वो तैयार कर लिया है। उसके बाद आटा जो है एक बार अच्छे से मैं फिर से सेट कर देती हूँ। यहाँ पर जो है गर्मा गर्म आलू के पराठे बनाने मैंने शुरू कर दिए हैं। बच्चे आज घर पे ही हैं और अब जो है बच्चों की छुट्टियाँ पड़ जाएंगी, तीन चार दिन की, दशहरे तक की छुट्टियाँ पड़ जाएंगी ना बच्चों की, तो मेरे लिए थोड़ा सा जो है ना रिलीफ रहेगा। हालांकि जब बच्चे घर में रहते हैं ना तो वैसे तो ठीक होता है, लेकिन पता क्या होता है कि जब इधर उधर वो दौड़ते रहते हैं, काम चलता है ना, पूरी धूल मिट्टी जो है ना वो मतलब अंदर लेकर आते हैं, क्योंकि बच्चे ऐसे होते हैं ना जो एक जगह पे ना शांति से नहीं बैठ सकते हैं। तो बस यहाँ पर देखिए गर्मा गर्म पराठे मैं बना रही हूँ, घी के पराठे बन रहे हैं और देखने में कितने ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं ना। अच्छा, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी हो रहे थे, मतलब आ, हमें तो पसंद आए ही आए, बच्चों को भी बहुत पसंद आए। हालांकि मिर्ची थोड़ा सा ज़्यादा थी क्योंकि ये जो नमक मैंने पीसा था इसमें मैंने काफ़ी सारी हरी मिर्ची डाली हुई थी, बट वही है कि बच्चों को पसंद आ जाता है ना कोई चीज़ तो चलिए दिल भी खुश हो जाता है। तो बस जल्दी जल्दी से मैंने यहाँ पर सारे आलू के पराठे जो है वो बना लिए हैं। ये इवनिंग टाइम है तो हमारे यहाँ मतलब सोसाइटी में आज जो है डांडिया नाइट है और साथ ही साथ ये जो स्टॉल आप देख रहे हैं ना ये खाने के स्टॉल है। यहाँ पर जो है खाना वगैरह लगेगा, मतलब वो होता है ना स्टॉल लगते हैं, हालांकि पे करना होता है।
मेरी सोसाइटी में ना हर साल जो है डांडिया नाइट्स होती थी, लेकिन पिछले मतलब दो साल जब से कोरोना था ना तब से बंद हो गया था। लेकिन इस साल फिर से जो है डांडिया नाइट्स है। आ, मैं वैसे ही जाऊंगी थोड़ा सा देखने के लिए, बिल्कुल रेडी होके तो नहीं जाऊंगी। लेकिन बच्चे जब मॉर्निंग से ही देख रहे थे ना, हमारी बालकनी से पूरा सब नीचे दिखता है, तो उनको बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट थी कि हमें जाना है वहाँ पर इंजॉय करना है। तो मैं बस बच्चों को दोनों को रेडी कर रही हूँ। सबसे पहले बच्चों को और बच्चों के पापा को मैं भेज दूँगी और मैं थोड़ा सा देर में जाऊँगी, क्योंकि मुझे ना अभी ये रूम जो है ठीक ठाक करना है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा गदर मची हुई थी, सोने के लिए भी जगह नहीं थी। तो बस मैं जल्दी से इधर थोड़ा सा ठीक ठाक करूँगी, उसके बाद नहा धो के पूजा करने के बाद मैं जाऊँगी। और आज पूरा एक हफ़्ते बाद मुझे मौका मिला है मेरी बेडशीट को चेंज करने का। तो जिस रूम में मैं बता रही थी ना सारी चीज़ें रखी हुई हैं, वहाँ पर का जो काम था, जो ज़्यादा मतलब गंदगी वाला काम था, वो वहाँ पर ख़त्म हो चुका था। तो आज मुझे वहाँ से बेडशीट लेने का मौका मिल गया। तो बस मैंने जल्दी से वहाँ से बेडशीट ले ली थी और इधर जो है ना बहुत सारी धूल मिट्टी हो रही थी। अभी मतलब ऐसा हो रहा है ना कि ना तो खाना खाने की फ़ुर्सत है, ना ही आराम करने की फ़ुर्सत है। पता ही नहीं चल रहा है कब क्या कैसे करें, क्योंकि हर जगह बिल्कुल मैस है, इतना ज़्यादा गदर मची हुई है कि कोई भी हमारे घर आता है ना तो वो हमें यही बोलता है कि तुम लोग कैसे रह रहे हो यहाँ पर। बट वही है कि कुछ पाने के लिए थोड़ी सी मेहनत तो करनी ही पड़ती है। तो यही सोच के कि आगे आने वाला रिज़ल्ट बहुत अच्छा होगा, तो मैं जो है अपना आराम से शांति से लगी हुई हूँ, बस अपना दिन निकाल रही हूँ कि किसी तरीके से ये जो दिन है वो निकल जाए और जल्दी से मेरे घर का जो काम है ना वो कंप्लीट हो जाए। जल्दी जल्दी से अपना काम निपटाने के बाद मैं थोड़ा बहुत रेडी होके चली गई थी नीचे पार्क में, और वहाँ पर काफ़ी अच्छे अच्छे जो है ना परफॉर्मेंस देखने को मिले। तो चलिए आगे जो है आप भी थोड़े से परफॉर्मेंस को एंजॉय कीजिए। बस यहाँ पर जो है थोड़ा बहुत बच्चों का डांडिया वगैरह हुआ, उसके बाद जो बड़ों ने परफॉर्मेंस की थोड़ी बहुत हमने वो देखी, उसके बाद हम लोग अपने घर में आ गए थे। और ये देखिए अपनी बालकनी से मैं अभी व्यू दिखा रही हूँ, इतना ज़्यादा जो है मतलब भीड़ हो चुकी थी। और देखिए अभी लेडीज़ परफॉर्मेंस कर रही है, बट मेरी तो हिम्मत थी नहीं कि मैं बहुत ज़्यादा देर वहाँ पर जो है रुक सकूँ। ऐसा लग रहा था बस घर जाके अभी सोना है, क्योंकि आपको पता ही है कि नाइट का टाइम कैसा होता है। फिर भी मैं घर आई और मैंने देखे कि मैंने कपड़े नहीं डाले हैं सूखने के लिए, जो कि बहुत ज़रूरी है। एक तो आजकल कपड़े वैसे ही बहुत कम धुल रहे हैं और अगर वो भी नहीं सूखेंगे ना तो फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी।
तो थकान तो हो गई थी बट सोचा नहीं चलिए पहले जो है कपड़े फैला ही देती हूँ, उसके बाद जो है मैं आराम से सो जाऊँगी। ये वाली टेंशन नहीं रहेगी दिमाग में कि मुझे अभी कपड़े भी डालने हैं। नेक्स्ट डे मॉर्निंग मतलब संडे मॉर्निंग तो बस सुबह की चाय वगैरह हमारी हो चुकी है। उसके बाद जो है मैंने नाइट में ही मिल्क बास्केट से ना सब्ज़ी वगैरह ऑर्डर कर दी थी, थोड़ी बहुत भिंडी। तो बस आज जो है नाश्ता बनेगा भिंडी की सब्ज़ी और रोटी। तो यहाँ पर जो है ना मैं भिंडी की सब्ज़ी को जल्दी से कर दूँगी फ्राई और साथ ही साथ आज दोपहर के लिए भी मैं कढ़ी बनाऊँगी। तो यहाँ पर मुझे आप लोगों से एक बात कहनी है कि अभी थोड़े दिन पहले ना एक कमेंट आया था कि दीदी आप ना अपने बच्चों को ना कढ़ी दे दीजिए। मतलब मैंने बोला था ना कि अभी बच्चों का भी ऐसे ही हो रहा है, मैं बना नहीं पा रही हूँ उनकी पसंद का कुछ। तो उन्होंने मुझे बोला कि आप कढ़ी बनाइए, आपके बच्चे बहुत खुश हो जाएँगे। तो ऐसे कमेंट्स कुछ होते ना जो दिल को छू जाते हैं। वो कमेंट मेरे इतने दिल को छुआ। उसका रीज़न ये नहीं था कि उन्होंने कढ़ी बनाने को बोला, उसका रीज़न ये था कि मतलब आप लोगों को भी कितना ध्यान रहता है कि बच्चों को क्या पसंद है, मेरे बच्चों को क्या पसंद है और वो क्या चीज़ खा के जो है खुश हो जाएँगे। तो एक तरीके से ये केयर ही हुई। तो जब मैं देख रही हूँ कि मेरे अलावा और भी हैं जो मेरे बच्चों की उतनी ही केयर करते तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है। और बस मतलब आप लोग फैमिली हो यार, और फैमिली की तरह जब आप केयर करते हो और इतने प्यारे प्यारे से कमेंट्स करते हो ना तो दिल बहुत खुश हो जाता है। आप लोगों का एक एक कमेंट मुझे इतना ज़्यादा मोटिवेट करता है और मुझे इतनी ज़्यादा खुशी देता है ना कि उसके आगे ना मेरे लिए और खुशियाँ कुछ हैं ही नहीं। तो इसीलिए मैं बोलती हूँ आप कमेंट्स ज़रूर किया करो। आजकल मुझे पता है कि मैं हर किसी के कमेंट्स का रिप्लाई नहीं कर पा रही हूँ, वो इसलिए है कि आप मेरी सिचुएशन समझ रहे हो। मुझे व्लॉग एडिट करने के लिए भी मैं आपको सच बताऊँ, बाहर बैल्कनी में धूप में बैठना पड़ता है अगर मैं मॉर्निंग में व्लॉग एडिट कर रही हूँ, और अगर मैं नाइट में एडिट कर रही हूँ ना तो मुझे किचन में बैठना पड़ता है। तो इस टाइम पे मतलब जगह तो है नहीं कहीं पर, जहाँ मुझे जगह मिलती है मैं वहाँ पर बैठ के आप लोगों के लिए व्लॉग एडिट करती हूँ। तो प्लीज़ थोड़ा सा और सपोर्ट कीजिए और अपने प्यारे प्यारे से कमेंट्स ज़रूर किया कीजिए, और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक करना मत भूलिएगा। जैसे कि मैंने आपको बोला कि आज मुझे कढ़ी बनानी है, तो सबसे पहले तो ये दूध जो है ना मैं बॉईल करने के लिए चढ़ा दूँगी। और आजकल दूध भी ऐसा ही है कि एक के जी आ रहा है, क्योंकि मैं मोस्टली दो के जी दूध इसलिए मंगाती हूँ क्योंकि मुझे दही भी जमानी पड़ती है। लेकिन आजकल तो फुर्सत ही नहीं है कि दही भी जमाऊँ, तो दही मार्केट से ही आता है। तो दूध मतलब मैं एक के जी ही मंगवा रही हूँ। और मैंने दो छाछ के पैकेट भी मंगाए थे, प्लेन जो छाछ होती है ना, क्योंकि मुझे ये था कि मैं चलो कढ़ी बनाऊँगी, आप लोगों ने मुझे एडवाइस किया था और अभी मैंने कहा जल्दी से कढ़ी बनी जाएगी क्योंकि दोपहर तक का भी मुझे जो है खाना बना के रखना ही पड़ता है। तो बस इधर जो है मैंने छाछ ली है, उसमें बेसन और सारे जो मसाले हैं वो मिक्स कर दिए हैं।
और अच्छे से जो हैंड ब्लेंडर है इसकी हेल्प से मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी। और साथ ही यहाँ पर देखिए कढ़ी मैंने चढ़ा दी है, सब्ज़ी भी ऑलमोस्ट रेडी है। बस बच्चों के जो है अभी उठने का इंतज़ार है, जैसे ही बच्चे उठेंगे मैं जल्दी जल्दी गर्मा गर्म रोटियाँ भी बना दूँगी। और बस यहाँ पर मैंने रोटियाँ बनानी शुरू कर दी है। अच्छा सुबह तक का मेरा ये रहता है कि आजकल वंशिका के पापा हैं तो मेरा मॉर्निंग में जो काम होता है वो निपट जाता है दस, साढ़े दस बजे तक, क्योंकि हमें काफ़ी जल्दी उठना पड़ता है। साढ़े आठ से पौने नौ के बीच हमारे जो वर्कर्स हैं वो आ जाते हैं जो घर में काम कर रहे हैं, क्योंकि होता है ना एक टारगेट मिला हुआ है उन लोगों को कि इतनी तारीख तक जो है काम कंप्लीट करके देना है, इस वजह से वो लोग जल्दी आ जाते हैं। तो उन्हीं की वजह से हम लोग भी थोड़ा जल्दी उठ जाते हैं कि चलिए जल्दी उठेंगे तो अपने जो भी हमारे उनके आने से पहले के काम होते हैं वो हम लोग निपटा लेंगे। तो बस इधर रोटियां वगैरह बन चुकी हैं, अब बारी आती है अपना किचन विचन क्लीन करने की। तो बर्तन धो दूंगी मैं और थोड़ा बहुत किचन जितना मुझे क्लीन करना होगा वो मैं सुबह कर लेती हूँ। उसके बाद तो फिर जो है ना मैं शाम को ही किचन में घुसती हूँ, क्योंकि उस बीच किचन में मतलब जाती तो हूँ, जैसे बच्चों को कुछ खाने पीने को देना होता है और कुछ उनके लिए चाय वगैरह बनानी होती है, बट किचन क्लीनिंग नहीं करती हूँ, क्योंकि अभी ना शुरू में तो मैं कर रही थी, बार बार जाके तीन से चार बार पाँच बार भी हो रहा था। फिर मैं सोचती हूँ जब मैं अभी जाऊँगी दोबारा किचन क्लीन करूँगी क्या फ़ायदा है, इसलिए मैं जो इवनिंग टाइम होता है तभी मैं किचन क्लीन करती हूँ जब वो सब लोग चले जाते हैं काम करके। तो बस यहाँ पर जो है मेरे बर्तन वगैरह भी सारे वॉश हो चुके हैं। उसके बाद बारी आती है थोड़ा सा किचन समेटने की। हर बर्तन जो भी काउंटर टॉप पे रखा हुआ है उतनी मोटी धूल की परत उसमें भी चढ़ चुकी है। चिमनी आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा मतलब धूल भरी भरी हो गई है। अभी तो काम है ही जो जो चल रहा है, लेकिन इसके बाद जो हमारा अपना काम बचता है वो होगा ना, जो दिवाली की क्लीनिंग होगी, बेड वगैरह क्लीन करने, उसमें बहुत ज़्यादा हालत ख़राब होने वाली है मेरी, मुझे पता है। बट वही है कि मुझे किसी भी तरीके से जो है दिवाली से पहले सारी चीज़ें क्लियर करनी होंगी। उसके बाद ये जो नाइट में कपड़े जो है सूख रहे थे तो बस इनको ले आऊँगी और इनको हाथ के हाथ ही मैं फ़ोल्ड कर दूँगी ताकि ये दोबारा से गंदे ना हो। क्योंकि अभी परसों क्या हुआ था ना, मैंने ऐसे ही रख दिए थे और उन्होंने रूम पे काम किया और सारे कपड़े दोबारा गंदे हो गए, तो मुझे दोबारा से वॉश करने पड़े। तो बस यहाँ पर जो है कपड़े सूख ही गए हैं और कपड़ों को फ़ोल्ड करने के बाद अरेंज कर देंगे उनकी जगह पे। और बस इसी के साथ जो है अपने इस वाले व्लॉग का मैं यहीं पर एंड करूँगी। तो ये था मेरा छोटा सा वीडियो, आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो पसंद आएगा ना तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.